Hello and welcome everyone to a brand new video. अगर आप इस चैनल पर नए हो तो मैंने इन सारे टैंक्स को जो मेरे पीछे में है, कुछ नीचे में है, उन सबको एक महीना के लिए मैं छोड़ के गया था एक लंबी सी छुट्टी पे। और उस दौरान इन सारे टैंक्स में क्या डिजास्टर हुए हैं, क्या सब चीज़ें चेंज हुई है, फिलहाल अभी देख लेते हैं। और बाय the way मेरा लाइट ख़राब हो गया था तो लाइट चेंज हुआ है, मेरे आने से पहले ये चेंज हो चुका है। यहाँ पे मेरे को पुराने वाले लाइट का गार्ड मिला है, मतलब आंख प्रोटेक्शन, तो इसको यहाँ पे ऐसे लगा दूंगा तो हमारी आंखें प्रोटेक्टेड रहेंगी। एंजल्स काफ़ी सही लग रहे हैं, इनका बस वाटर ड्रॉप हुआ है जिससे हम लोग रिफिल करेंगे। इस वाले टैंक में काफ़ी कुछ डिजास्टरस हुआ है जो कि मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि विदाउट CO2 ये दिक्कत भी दे सकता है। I don't know, light की भी कुछ दिक्कत होगी ड्यूरेशन वगैरह का, तो उसके वजह से इस पर काफ़ी सारे चेंजेस अलग आए हैं। ये पाइप मेरा हो चुका है पीला। ये CO2 system मैंने बनाया था DIY, जो कि हाँ एक महीना रिफिल ना करने के बाद ये बंद ही हो जाता है। तो इसको सबसे पहले हम लोग चेंज करते हैं। इसमें काफ़ी गंदगी, मतलब मैंने इसको खोला अभी, काफ़ी गंदा स्मेल है इसका, निकालते हैं इसे, हटाओ। सो, यहाँ पे दोनों बॉटल हो चुके हैं खाली। यहाँ पे पीछे में जो पंप चल रहा था उसमें भी कुछ इशू आ रहा है, because I think उसमें कचरा जम चुका है, इसीलिए वो काफ़ी ज़्यादा स्लो हो चुका है। उसका ठीक है, जो कि अभी दिख भी नहीं रहा होगा। इसको हम लोग धोएंगे, इसके स्पंज को कटिंग वटिंग भी करना है। सबसे पहले इसको हम लोग सेट कर लेते हैं पानी वानी भर के। सो, सॉल्यूशन बनाने के लिए जुगाड़ जंतर, इसमें मैंने नॉर्मल पानी भर लिया है, इसको आधा के और इसको आधा से थोड़ा सा फुल। यहाँ पे दो कप चीनियाँ, मतलब चीनी है एक्चुअली दो कप, और यहाँ पे थोड़ा सा गर्म पानी, ईस्ट मसाला मिक्स जो भी। इसको तो मेरे को नहीं यूज़ करना है यहाँ पे वैसे कुछ मिक्सर सोल्यूशन का, तो इसको मैं कनेक्ट कर सकता हूँ आराम से। यहाँ पे मैं लगा देता हूँ, पुचुक जाओ, कस दिया जाए दोस्तों। यहाँ पे मैंने इसको कनेक्ट कर दिया और इस वाले सिस्टम को I think so मैं थोड़ा सा अपग्रेड करने वाला हूँ। मैं जो प्लान कर रहा था कि यहाँ पे एक पंप लगा के फ्लो बनाऊंगा, एकदम अंदर में जाकर बुलबुले छोटे छोटे पार्टिकल्स बनेंगे, एकदम मस्त छोटे पार्टिकल्स क्या बनेंगे, मतलब बुलबुले छोटे हो जाएंगे एकदम फाइन वाले। तो उस चीज़ के लिए मैं इसको चेंज करूंगा। अभी के फिलहाल मैं लगा देता हूँ इसको ऐसे ही नॉर्मली सोल्यूशन बनाते हैं। ये रही DIY कुप्पी, जिसके अंदर हम डालेंगे चीनी, मतलब एक्चुअली बॉटल के अंदर डालते हैं स्लोली स्लोली। जाओ देखो, ये देखो, तो चीनी गया इसके अंदर। करना है इसे मिक्स अच्छे से जब तक ये एकदम घुल ना जाए सारी चीनियां इसके अंदर में। यहाँ पे है हल्का सा गर्म पानी जिसमें चीनी है थोड़ा सा। अब यहाँ पे मैं लूंगा आधा चम्मच ईस्ट, थोड़ा सा, हाँ इतना काफी रहेगा। ये चम्मच को लो, डालो हल्के से पानी में, गरम हल्का सा चाहिए, एकदम गुनगुना सा पानी। इसे मिक्स करो अच्छे से जब तक एकदम ये दूध मलाई जैसा ना हो जाए। बॉटल के अंदर करते पोर सारा ईस्ट वाटर।
हल्का सा करना है इसे मिक्स, ज़्यादा नहीं, बस ऐसे ही करके आराम से छोड़ दो। अब इसे सेट कर देते हैं हम लगा के एकदम ढक्कन और हमारा काम हो जाएगा। तो CO2 system को अभी मैंने ऐसे ही लगा दिया है टेम्परेरीली, जैसे ये स्टार्ट होता है देखेंगे, उसके बाद चेंजेस वगैरह करेंगे। अभी फिलहाल प्लांट्स की हालत देखो, यहाँ पे कबोम्बा लाइट डेफिशिएंसी, हाइग्रोफिला डिफॉर्मिस को कोई दिक्कत नहीं है, पॉलिस्पर्मा को भी कोई दिक्कत नहीं है। कुछ प्लांट्स मेरे को गायब लग रहा है उस कॉर्नर से। हेयर ग्रास कहा तो एकदम बंजर जमीन हो चुका है इधर पे, और पॉलवीड आई थिंक सो थोड़ा थोड़ा ग्रो कर रहा है। इसको CO2 boost जो चाहिए एकदम, ये समझ में आ रहा है। मेरे को सबसे ज्यादा चिंता हो रहा है इसका, इस पे मेरे को काफी ज्यादा एल्गी देखने को मिल रहा है। ये है आई थिंक सो गोल्ड है, अनुबियस नाना गोल्ड। इसके तो पत्ते खाए जा रहे हैं। I don't know come feeding के वजह से ये चीज हुआ है या फिर क्या रीजन है, मेरे को नहीं पता। तो सबसे पहले इसी टैंक का हम clean up session, cutting pasting session start करते हैं। सो ग्लास क्लीनिंग का काम खत्म, चारों बल से इसके मैंने अच्छे से रगड़ दिया है। अब बचा इसमें काम जो प्लांट्स अप रूट हो गए हैं, अनरूट हो गए हैं, अपनी जगह से निकल चुके हैं, या फिर जिनको मेरे को साइज में लाना है, जैसे कि ये दोनों प्लांट्स हैं। सो, अभी के लिए तो टेम्परेरी इसका मेंटेनेंस हो गया। इसमें मैं सोच रहा हूँ थोड़ा सा वाटर चेंज करूँ और उसके बाद जो भी मेरे को अलग प्लांट्स ला के इसमें डालने होंगे वो डालूंगा। यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा खासा वाटर ड्रॉप हुआ है, लेकिन उससे ज़्यादा चिंता वाली बात ये है, सबसे पहले मैं इसको चेंज करता हूँ, उसके बाद बताता हूँ। चलो आई प्रोटेक्शन लग चुका है, अब फाइनली हम अच्छे से बात कर सकते हैं। यहाँ पे इशू क्या हो रहा है, जो भी यहाँ पे ड्रेन हुआ था उसके वजह से जड़ यहाँ पे पहुँच नहीं पाए पानी तक, जिसके वजह से काफ़ी सारे पौधे मर चुके हैं। ये देख सकते हो क्लम्प्स ऑफ रूट्स जो कि एकदम डेड ड्राइड हैं, और मनी प्लांट इसमें का बच गया है, उसका भी हालत ख़राब है। ये छोटा सा पौधा जो बचा है इसमें और कोई प्लांट्स थे नहीं, तो मेरे को उसका चिंता करने की जरूरत नहीं है। जहां तक बात रहा एंजल्स, वो काफी सही है। इधर पे क्लम्प्स ऑफ रूट्स पौधे, उनको मैं निकाल लेता हूँ। देख रहे हो पूरा खत्म हो चुका है ये। हाउएवर ये मनी प्लांट जिंदा सा तो है। सो लगे या तो मैं सोच रहा हूँ कि स्पंज को भी एक बार क्लीन कर लिया जाए। बुलबुला पर सेकंड, बुलबुला पर सेकंड, हाँ कम हो चुका है। तो स्पंज की सफाई हो भी गई, चलो इसे डाल देते हैं अंदर में। I know आप लोगों को लग रहा होगा कि मैंने इसे निकाल के उठा दिया है, बट डिफरेंस आप लोगों को यहाँ पे बुलबुला पर सेकंड में दिख ही रहा होगा। वाओ, ये होता है डिफरेंस सफाई। इस टैंक का भी क्लीनिंग और मेंटेनेंस का काम खत्म, बस इसे हमें फिल कर देना है, रिफिल जितना मैंने इसमें से पानी घटाया है या फिर जो उड़ा है वो दोनों।
तो ये बेचारा पीस लिली मरने के कगार पे है और इसका हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रखा है। मैं सोच रहा हूँ इसके टॉप पे, उस कॉर्नर पे मैं इसको प्लेस कर दूँ। इसका तो काम ऐसे ख़त्म हो ही चुका है और कुछ करने की इसमें ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा कुछ इसका रूट सिस्टम बचा नहीं है। होपफुली मेरे को इसको रिवाइव करने का टाइम मिले और ये कास्ट ग्रो हो पाए। मैंने इसको जेंटली प्लेस कर दिया, उसके रूट सिस्टम अंदर में है पानी के। यहाँ पर थोड़ा सा ह्यूमिड क्लाइमेट ह्यूमिड क्लाइमेट तो नहीं, ह्यूमिड एनवायरनमेंट रहता है। ऊपर दोनों के टैंक के काम खत्म। अब चलो देखा जाए नीचे में क्या सीन चल रहा है इन सब का। ओके, एज यूजुअल तबाही गंदगी भरी पड़ी है श्रिम्प्स टैंक में, मतलब टैंक क्या बोलूँ इसे, स्टोरेज टैंक। उसके बाद यहाँ पर फीमेल टैंक में वो ये देखो ज़रा बच्चे और बहुत सारे बच्चे। ये क्या सीन है, मकड़ी के जाले लग चुके हैं इस पे गाइस, कोई ध्यान नहीं दे रहा था मकड़ी के जालों पे। उसके अलावा गप्पी ग्रास आगे तक बढ़ रहा और ये गप्पी इस बच्चे देने में कितनी ज़्यादा एक्सपर्ट हो जा रही हैं, बचा बचा के सामान बच्चे दे रहे हो इतने सारे। ओ my cat, ये तो मैं ध्यान ही नहीं दे रहा था। ये क्या बाला हो रखा है भाई ड्रिफ्टवुड पे, ऐसा कुछ मैं पहली बार अपने टैंक में देख रहा हूँ। ये क्या है I don't know. जो एनोवियस है वो उनकी भी कंडीशन काफी सही लग रही है। हाउएवर यहाँ पे हेयर ग्रास टोटली खत्म हो चुके हैं। ये काफी इंटरेस्टिंग है। चलो काफी एक इम्प्रूवमेंट वाली चीज मेरे को देखने को मिली। ये बल्ब अब बन चुके हैं पत्ते दे के एकदम plant type, I think so. ऊपर में भी एक आके रखा है पत्ता, बहुत ही बढ़िया। तो इसको I think so इस टैंक में मेरे को शिफ्ट कर देना चाहिए। एक यहाँ पे प्लेस करता हूँ और इस टैंक में भी ट्राई करते हैं एक बल्ब डालने का, होपफुली शायद इसमें ग्रो हो पाए। उसके अलावा सारे मनी प्लांट्स तो काफी सही हो रहे हैं। सारे मेल्स की कंडीशन कैसी है, पहले इन दोनों को निकालते हैं हम। हाँ डालो यार, वाह टैंक में कुछ रेडिश लुक देने के लिए कुछ तो मिला। चलो इसको प्लेस कर देते हैं हम यहाँ पे, बेटर रहेगा। हाँ सही रहेगा, इसको यहीं पे प्लेस कर देते हैं। ये थोड़ा सा ब्लेंड हो जा रहा है सबस्ट्रेट के साथ, बट स्टिल जब ग्रीनरी फैलेगी तब इसका लुक देखने लायक होगा। सो, इस वाले को हम इसके एकदम सेंटर में प्लेस कर देते हैं बीच में, और वहां से ये जो अपने ऊपर ऊपर शूट्स देगा वो इस वाले एरिया में फैलेगा, तो काफी एक इंटरेस्टिंग सा लुक देगा। तो होपफुली ये ऐसे शूट्स देके जो ये लंबे से ऊपर में आते हैं वो आके ऊपर में फैल जाएगा, तो इसको लाइट की दिक्कत नहीं होगी। मैं चाहता हूँ ये चीज़ ये कर ले, बहुत ही जल्द तो बढ़िया रहेगा इसके लिए, वरना मौत हो सकती है इस प्लांट की। सो, इस वाले टैंक को क्लीन करते समय मैंने कुछ नोटिस किया कि इस टैंक में श्रिम्प्स होने के वजह से, मतलब और कोई फिशेस है नहीं, तो इसमें मॉस्किटो लार्वा पनप रहे हैं, पुचुक पुचुक करके घूम रहे हैं वो सारे। तो मैं सोच रहा हूँ कि इनमें से कुछ फिशेस को पकड़ के इनमें मैं डालूँ, और इस बार मैं एक चीज़ टेस्ट भी कर लूँगा कि ये फिशेस कितनी ज़्यादा फ्रेंडली है मेरे हाथ के हिसाब से। अगर ये मेरे हाथ के अंदर में आ गई अच्छा हाँ तो आ रही हैं, ऐसे उठा लो इनको। तुम्हारा काम क्या है? Are you a male? चलो तुम जाओ, thank you. चलो, हो क्या जंप था, सारे फालतू जानवरों को खा जाओ। ये नाम की तरह इगरिया डेंसा, एकदम डेंस। इसमें थोड़े से हॉर्नवर्थ भी है बट बाकी तो डेंसा ही है, जो ये काफी डेंसा हो रखा है। तो इनको बेचने का टाइम आ चुका दोस्तों। तो इतना ही कर देने से काफी ज्यादा फर्क पड़ता है इन सारे टैंक्स को। दो घंटे बाद ही इसमें काफी अच्छा डिफरेंस मेरे को देखने को मिल रहा है। थोड़े से रेडिश मतलब सीन वहाँ पे क्रिएट हो गए हैं, थोड़ा सा अब बुशी बुशियर मतलब थोड़ा सा भरा भरा सा टैंक लग रहा है। पहले तो काफी गंदा सा लग रहा था। हाँ तो इसका सिचुएशन धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। सी ओ टू भी इंजेक्ट करेंगे, उसके लिए मेरे को एक पंप लाना पड़ेगा, जिसके लिए मैं बाद में जाऊंगा, अभी फिलहाल नहीं। इसका भी क्लीन हो रहा है एकदम मस्त सा। तो लगे ही हाँ तो अनबॉक्सिंग कर लेते हैं कुछ चीजों की। तो यह है वो सारे वुड जिन्हें मैंने कलेक्ट करके लाया है। इसको मेरे को अब काटना पीटना पड़ेगा। ये कुछ स्टेनलेस स्टील के पीसेस मेरे को वहां पे मिल गए, तो मैंने सोचा कि रख ही लेते हैं, कभी ना कभी ये तो काम आएगा ही। आओ चलो देख ही लेते हैं क्या है झोली में छुपा। या या बड़ा पीस ये निकले, उससे पहले मेरे को छोटे छोटे पीसेस निकालने पड़ेंगे। आओ, इसको मैंने अच्छे से नहीं छीला था। स्टिल अ गुड पीस। एक और बढ़िया पीस, दो तीन, चूहा मरा हुआ लग रहा वैसे कुछ। चौथा, पांचवा नाकाम किया हुआ, एक गन जिसकी मैं गिनती भूल चुका हूँ। और last but not the least सबसे बड़ा पीस, शायद ये सेल्फ स्टैंडिंग था, अब नहीं रहा ये शायद। इसको मैं शायद एक टैंक के अंदर डाल सकता हूँ, वैसे काफी सही लगेगा ना वैसे। सो ये है सारे वुड जिनको प्रोसेस करके मेरे को ड्रिफ्ट वुड में कन्वर्ट करना है। हाँ ये अभी तक रेडी नहीं है इस्तेमाल करने के लिए, इनकी भी वीडियो आएगी काफी जल्द, जब इसको सारे अच्छे से मैं ड्रिफ्ट वुड में कन्वर्ट कर दूंगा उसके बाद।
So this is the next day. दोनों टैंक काफी क्लियर हो चुके हैं, CO2 system भी स्टार्ट हो चुका है एंड I think इस टैंक में कुछ और भी प्लांट्स जाने चाहिए।
लेकिन प्लांट्स की बात हम स्टार्ट करें उससे पहले यहाँ पे ये देख लो, DIY CO2 system काफी ज्यादा स्पीड में उसके CO2 bubbles निकल रहे हैं जो कि स्केप कर जा रहे हैं मतलब सरफेस पे। तो मेरे को यहाँ पे इस चीज को ठीक तो करना ही पड़ेगा। अभी फिलहाल बात कर लेते हैं इन दोनों टैंक की। ह्यूज ह्यूज वाटर ड्रॉप हुआ है because यहाँ पे ये जंगले के पास था और गर्मी हीट इधर से आता है। I think so ये सिचुएशन हुआ जिसकी वजह से इसका पानी कुछ ज्यादा ही ड्रॉप हुआ है, नहीं तो वैसे तो ठीक है सिचुएशन। वाटर क्रिस्टल क्लियर लग रहा है इस टैंक के, देख सकते हो। मतलब पहले इसमें जो इशू हुआ करता था क्लाउडीनेस वाला, वो बिल्कुल भी नहीं है। मेरे को और कुछ एल्गी वाले इशू भी इस फ्रंट या साइड वाले ग्लास पे वैसे कुछ नहीं दिख रहा ज्यादा। इसमें ग्रीन का बोम्बा है जो कि काफी अच्छा ग्रोथ ले रहा है इस टैंक में, तो मैं इसको रीग्रो करूंगा। और हाँ, उस वाले स्टोरेज टैंक कह सकते हैं उसमें मैं थोड़ा सा प्लेस करूंगा। स्टोरेज टैंक तो एक्चुअली वो है नहीं, But as a storage tank वो काम करेगा। एंड इस टैंक में फिशेस के बच्चे थोड़े थोड़े बड़े होने स्टार्ट कर चुके हैं। ये गप्पीस के बच्चे हैं।
इस टैंक की क्या ही बात करें, इससे बढ़िया इकोसिस्टम मेरे कोई भी टैंक में अभी तक नहीं हुआ है। मतलब लश ग्रीनरी प्लस में वाटर क्रिस्टल क्लियर, सारे एकदम स्टेबल चल रहा है सब कुछ।
सो वाटर लेटिस देख ही सकते हो कितना ज्यादा बढ़ चुके हैं। फिलहाल तो इन दोनों का भी ग्लास क्लीन करते हैं, इसे रिफिल करते हैं।
फ्रंट सेक्शन में सैज आ रहे हैं।
चलो अब टैंक्स के इंटीरियर देख लो अपर व्यू से। यहाँ पे ये काफी सही लग रहा है।
एक हनी बी की मौत हो चुकी है, क्या ये मरने के बाद भी स्टिंग करते हैं?
निकाल लिया जाए हनी बी को, हटा देते हैं। सो ग्लास क्लीनिंग का काम खत्म। अब मेरे को इसमें से निकाल लेना है कुछ कबोम्बा काट कूट के। सो, इसमें से unwanted dead leaves and plants को मैंने निकाल दिया है। यहाँ पे देख सकते हो ये कबोम्बा जिसमें एल्गी छपका हुआ था, और ये सारे प्लांट्स वो है जिसे मेरे को रीग्लो रीग्रो रीग्रो करना है। तो जावा मॉस को मैंने यहाँ पे कर दिया है। सारे प्लांट्स जो भी मेरे को रीप्लांट करने थे वो भी हो गए। अब इसे बस रिफिल करते हैं, काम खत्म इसका। चलो इस टैंक में से हम थोड़ा सा सैज निकाल लेते हैं जो कि अप मतलब फ्रंट ग्राउंड में आ रहा है। एक्चुअली अप ग्राउंड क्या होता है, आ, ये जुड़े जुड़े रहते हैं तो इनको निकाल, अरे इस पत्ते को ऐसे नहीं तोड़ना था, स्टिल ये ग्रो हो जाएगा। चलो अब इसमें भी रिफिल कर देते हैं water to the top. Assassin snail घूम रहा बीच में, जो भी हो। तो मेरे को इस वाले सेक्शन में फ्रंट वाले और उसके पीछे में तो गप्पी ग्रास है जो कि फ्रंट सेक्शन में भी आ रहा है, तो इस वाले सेक्शन में मेरे को फुल ड्वार्फ सेक्रेटेरिया उगाना है। ये अजीब सा चीज़ फिर से मेरे वुड पे आने लगा है और आई थिंक सो बच्चे के लिए मैं कुछ प्लान कर रहा हूँ। इसमें बहुत सारे बच्चे हैं, इसमें बहुत सारे बच्चे हैं, मेल फीमेल सारे मिक्स। तो मैं सोच रहा हूँ मेल को निकाल के इसमें डालूंगा, लेकिन इस वाले वीडियो में नहीं करने वाला हूँ। अभी फिलहाल सैज का हमारा काम हो चुका है इसमें। अब मेरे को इसमें मैंने जो कबोम्बा डाल के रखा है ग्रीन वाले, उनको मैं प्लेस कर देता हूँ जगह पे।
पोलर पर।
सो, मैं लेके आ चुका हूँ the ultimate diffuser for this CO2 DIY CO2 system के लिए। यहाँ पे ये देख सकते हो, आपको ये एक फिल्टर दिख रहा होगा, बट ये सिर्फ एक फिल्टर की तरह मैं इसको इस्तेमाल नहीं करने वाला हूँ। इससे best I think so diffuser DIY CO2 के लिए शायद ही मिलेगा कोई। सो, ये मेथड काफी ज्यादा कन्वीनियंट, आसान कह सकते हो और काफी ज्यादा यूजफुल रहेगा। मैंने इसको एक वायर के साथ भी कनेक्ट कर लिया है ये लंबा करने के लिए। सबसे पहले तो इस CO2 system को मेरे को यहाँ से निकालना पड़ेगा। इसको पहले प्लेस कर देते हैं इसके अंदर में।
सो, इस फिल्टर सिस्टम के मुंह को मैंने थोड़ा सा टेढ़ा करके इस तरफ का फ्लो लेके आया है ताकि ये पूरे टैंक में ऐसे फैले। अब इसको मेरे को जो ऊपर वाले पार्ट में है उसमें अटैच कर देना CO2 system वाले पाइप को। पहले इसको पावर देके देखते हैं इसका फ्लो कैसा होता है। एक चीज तो देखने को मिल रही है, यहाँ से ये कचरा पूरा उड़ा रहा है, मतलब फ्लो पूरा टैंक में इसका फैल रहा है।
तो इस पाइप से आ रहा है बुलबुला CO2। मैं इसको अटैच कर देता हूँ इससे यहाँ पे इस तरीके से।
बेसिक वर्क इसका यही है कि इस तरीके से ये पूरे फाइन करके बुलबुले छोड़ेगा। अभी जैसा कि देख सकते हो मैंने इसको ऑफ रखा है। जैसे कि मान लो रात हो गया, मैं लाइट वाइट ऑफ कर देता हूँ और रात में CO2 की जरूरत नहीं पड़ती है प्लांट्स को, और ये हार्मफुल भी हो जाता है अगर रात में CO2 चलता रहे तो। यहाँ पे इस तरीके से एस्केप कर जाएगा ऊपर के तरफ में। ऐसे अगर मैं इसको रख देता हूँ ना तो ये कुछ ज्यादा ही स्पीड में टानेगा CO2 को और वो हार्मफुल हो सकता है। उतना मेरे को नहीं चाहिए, जल्दी भी खत्म हो जाएगा हमारा DIY CO2 अगर मैं इसको ऐसे ही चलाऊं तो। तो मैं इसको, इस वाले पाइप को इसके अंदर में फिल्टर के साइड में अटैच कर दूंगा ये लगा के। अब इससे थोड़ा कम कम आएगा बुलबुले।
तो इस फिल्टर के अंदर में जो ये स्पंज वाला पार्ट रहता है उसके अंदर में मैं अटैच कर देता हूँ इसको।
तो इंटरनली इसका ऐसे बुलबुले आएंगे इसके अंदर में। चलो अब हुआ ना बात, बुलबुले आ रहे हैं इस साइड से, देख सकते हो। अब स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसा रिफाइंड बबल्स आ रहे हैं कि नहीं। पहला वाला तो फेल हो गया भाई साहब। चलो आओ देखते हैं। बुलबुले काफी ज्यादा छोटे छोटे होके निकल रहे हैं। ध्यान से देखो सामने में कितने छोटे छोटे फाइन बुलबुले निकल रहे हैं। नहीं हो रहा विश्वास, ये देखो, ये देखो, ये जो बुलबुले हैं कचड़े नहीं है ये पानी में, ये है बुलबुले, एक्चुअल बुलबुले।
यहाँ पे देखो काफी ज्यादा रेडी। काम हो गया हमारा खत्म। मिलते हैं हम, सी यू, टाटा, बाय बाय।